हेलो दोस्तों, तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें हम कंप्यूटर क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, सेवन सेवेंटी नाइन तक हमने डिस्कस कर लिया था। चलिए आगे देखते हैं। Which of the following H T M L tag is use to create a numbered list of item. तो ऑप्शन दिए गए हैं आपके पास चार, और इसमें आपको पता सही ऑप्शन जो है इसका बी जो है इसका सही ऑप्शन है। ये ब्रैकेट में जो है H T M L tag जब भी हम यूज़ करते हैं तो ये एंगुलर ब्रैकेट जो है इसके यूज अंदर ये टैग यूज़ किए जाते हैं। और H T M L tag O L जो है ये नंबर्ड लिस्ट के लिए, यानी आइटम की लिस्ट जिसमें नंबरिंग हो एक दो तीन चार ऐसे पूरी लिस्ट, उसके लिए उसको क्रिएट करने के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट के लिए इन्होंने टैग जो बताए हैं U L define a unordered list. तो यू एल टैग क्या करता है, एक अनऑर्डर्ड मतलब ऑर्डर में जो नहीं होती लिस्ट वो क्रिएट करता है। ओ एल क्या करता है, ऑर्डर्ड लिस्ट क्रिएट करता है, यानी एक ऑर्डर में लिस्ट को क्रिएट करता है। जबकि एल आई टैग जो है वो लिस्ट आइटम को जो है डिफाइन करता है। और डी आई आर टैग जो है not support in H T M L five, जो कि H T M L five में यूज़ नहीं कर होता, इसकी जगह आप यू एल यूज़ करेंगे। और ये एक डी आई आर जो है एक directory define a directory list, तो डायरेक्टरी लिस्ट को ही डिफाइन करने के लिए काम आता है डी आई आर टैग. नीचे तक देख सकते हैं आप डिस्क्रिप्शन लिस्ट के लिए डी एल, डी टी जो है आपका define a term in description list, D D जो है define a description of a term name in description list, menu command और मेन्यू आइटम जो है ये लिस्ट के लिए जो है आपके टैग हैं। टेबल के लिए आप नीचे देख सकते हैं, टेबल के लिए भी टैग दिए गए हैं। एक तो आप सिंपल टेबल एंगुलर ब्रैकेट में शुरू करके ये जो है टेबल डिफाइन करता है। कैप्शन जो है define a table caption, T H define a header cell in a table, T R जो है define a row, T D define a cell in a table. और नीचे तक देख सकते हैं आप टी हेड, टी बॉडी, ये किस किस के लिए काम आते हैं, किस किस चीज़ के लिए अलग अलग टैग एच टी एम एल में। ये सारी लिस्ट सब कुछ यहाँ दिया गया है। लिंक के लिए देख आप देख सकते हैं आप ए टैग जो है डिफाइन अ हाइपर लिंक। तो हाइपर लिंक एक ऐसा लिंक होता है, कभी आपने साइट पे देखा होगा आ, सारा जो आपका लिखा रहता है वो ब्लैक में होता है, और जो हाईलाइटेड होता है जिस पर क्लिक करने से आप किसी नेक्स्ट पेज पे जाते हैं या नेक्स्ट पेज ओपन होता है उसको हाइपर लिंक कहते हैं। तो हाइपर लिंक को आप एंगुलर ए जो टैग है उसका उसके बीच में जो भी आप लिखेंगे वो हाइपर लिंक बन जाएगा। लिंक के लिए लिंक टैग होता है, एन ए वी टैग जो आपका define navigation link. Audio video के लिए भी आप देख सकते हैं टैग। तो काफ़ी लंबी लिस्ट है ये, डिस्कशन करने में एक वीडियो इसी के लिए बन जाएगा। तो आप ये कहीं भी आपको गूगल पे मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें पूछा गया है the concept of captcha is based on dash dash test in distinguish between human and machine operator. तो कैप्चा जो होता है वो जो है एक टर्निंग टेस्ट है जो डिफ्रेंशिएट करता है कि ये ह्यूमन है या मशीन। आपने बहुत सी साइटें यूज़ की होंगी जहाँ पे आपको कैप्चा आता है, ए बी सी या डिजिट भी आते हैं, मिक्स भी आते हैं। वो कुछ ऐसी फॉर्म में लिखे गए होते हैं जिसको मशीन रीड नहीं कर सकती, हम ह्यूमन रीड कर सकते हैं और उस करेक्टर को हम फिल करते हैं और अगर हम सही फिल करते हैं then जो है आगे की प्रोसेस स्टार्ट होती है। तो कैप्चा जो है एक टर्निंग टेस्ट है। ऑप्शन डी 81 का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं how many heading levels are supported by H T M L. ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, पहले कंप्यूटर ऑपरेटर या कोई भी और आपका एग्जाम हो, जैसे क्लरिकल के भी होते थे उसमें पहले क्वेश्चन आते थे ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव थर्टी क्वेश्चन तक, तो उसमें भी ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि हेडिंग लेवल्स जो होते हैं एच टी एम एल कितने हेडिंग लेवल सपोर्ट करता है। मतलब एच वन जो होगा वो सबसे बड़ा हेडिंग होगा आपका, और जब एच टू में आप कुछ लिखेंगे तो हेडिंग थोड़ा छोटा हो जाएगा। तो इस सिक्स लेवल तक जो है H T M L heading use करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एटी थ्री। ये देख सकते हैं आप, हेडिंग वन में जो लिखा जाएगा वो बड़ा दिखेगा, उसके बाद छोटा छोटा छोटा, और ये छः लेवल तक जो है H T M L heading use कर सकता है। तो अब यू आर एल का कौन सा पार्ट नहीं है, तो ऑप्शन भी इसका राइट आंसर है एक्सेस टाइप जो है यू आर एल का पार्ट नहीं है, जबकि प्रोटोकॉल, फ्रेगमेंट और डोमेन नेम जो है ये यू आर एल के पार्ट्स होते हैं। चलिए एक बार देख लेते हैं। बेसिकली पांच पार्ट होते हैं यू आर एल में। देखिए जो आपका एच टी टी पी एस लिखा होता है सबसे पहले साइट पे, इसको स्कीम बोलते हैं या स्कीमा भी बोलते हैं। तो ये स्कीम होती है। ब्लॉग डॉट जो लिखा है वो सब डोमेन है। कई बार आपको यहाँ पे इसको डोमेन भी पढ़ते हैं हम, जैसे गूगल डॉट कॉम लिखा होता है तो गूगल जो है डोमेन आता है, डोमेन नेम। उसके बाद डॉट जो भी आपका लिखा होता है आगे, ये सेकंड लेवल डोमेन है, तो हम इसको वैसे सब डोमेन पढ़ते हैं, इसको डोमेन पढ़ते हैं। और डॉट कॉम या डॉट को इन या जो भी होता है वो आपका टॉप लेवल डोमेन होता है, और ये सब डायरेक्टरीज होती हैं। अब आप पूछ रहे होंगे कि फ्रेगमेंट तो आया ही नहीं, ऑप्शन में था। चलिए इस एग्जांपल से समझते हैं। तो आपके जो यूआरएल है उसमें बेसिकली पांच पार्ट इन्होंने बताए गए हैं, और अगर उनको हम आगे डिफाइन करें, देखिए पार्ट्स ऑफ यूआरएल में आपका the protocol, the domain name, the sub domain name, port, path, query, parameter और फ्रेगमेंट। तो वैसे बेसिकली पांच हैं, लेकिन उनको आगे हम डिफाइन करेंगे तो ये आठ पार्ट में डिवाइड हो जाता है। आप एक बार फिर देख सकते हैं, protocol, domain name, sub domain name, port, path, query और पैरामीटर तथा फ्रेगमेंटेशन।
ये देखिए, ये आ गया आपका प्रोटोकॉल, वीडियो डॉट जो है आपका सब डोमेन आ गया, Google dot co dot U K, मतलब यूके में जो गूगल होता है यूज़, ये यूके का हमारे यहाँ I N Google dot com या यूज़ होता है या इन। तो ये डोमेन नेम आ गया, एट ज़ीरो जो है इसका पोर्ट या कुछ और भी हो सकता है डिजिट। पाथ आ गया है वीडियो प्ले, ये आपका पाथ है, और ये क्वेश्चन मार्क है, क्वेरी है। ये आगे जो भी लिखा होता है जो हम समझ नहीं पाते जनरली, अपने यूआरएल में जहाँ पे डालते हैं वहाँ पे देखा होगा, ये पैरामीटर हैं और लास्ट में देखिए आपका फ्रेगमेंट है। तो ये सारे पार्ट हैं आपके यूआरएल के। 84 देख लेते हैं। 84 में पूछा गया है which of the following is the HTML tag to create a data cell in a table. तो हमने पहले भी पढ़ा, ये देखिए, ये हमने लिस्ट के लिए एग्जाम्पल देखा था, ओ एल का हमारे पास ऑप्शन था वहाँ पे ये वाला। और अब यहाँ टेबल के बारे में पूछा गया है, तो टी डी राइट ऑप्शन है, define a cell in a table. तो आपसे 84 में यही पूछा है which of the following H T M L tag to create a data cell in a table. तो टेबल के में ये हैं आपके टैग्स जो यूज़ होते हैं, और define a cell in a table आपका टी डी जो है टैग वो यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is the H T M L tag to insert an image in the web page. तो एक इमेज ऐड करने के लिए वेब पेज में आप ऑप्शन ए राइट आंसर है, I am G tag जो है यूज़ करेंगे। ये देख सकते हैं आप, जो इस पे आपको I M G, I M G tag है, define an image, M A P यानी मैप जो है, define a client side image map, ये आप ध्यान रखेंगे, क्लाइंट साइड इमेज मैप के लिए मैप यूज़ होता है। एरिया जो होता है, area inside an image map, और कैनवास जो होता है यूज टू ड्रॉ ग्राफिक्स, और फिग कैप्शन जो होता है define a caption for figure element, और फिगर जो होता है स्पेसिफाइज सेल्फ कंटेंट कंटेंट। तो बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं टैग से ही, और ये देखिए तीन से चार क्वेश्चन हो चुके हैं, शायद आगे भी होंगे। तो basic H T M L tag से ये यूज़ होता है। तो यहाँ से लेके आपको लगभग ज़्यादा नहीं तो सौ से ऊपर टैग होंगे, लेकिन सभी यू मतलब आपसे क्वेश्चन में पूछे नहीं जाते जो जनरली यूज़ होते हैं। अगर आप दो तीन बार इनको पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, अगर वीडियो देखेंगे तो याद रहेगा आपको और इजी होगा एग्ज़ाम में आंसर कर पाना। नेक्स्ट देख लेते हैं, in inline C S S, option B इसका राइट आंसर है। मैं ऑप्शन राइट करेक्ट ऑप्शन ही पढ़ रहा हूँ। Style is specified using the style attribute of the element. देखिए हमने टैग की बात की, इसके बाद एच टी एम एल में आपके एट्रीब्यूट्स आते हैं।
वेब वेब पेजेस जो हम डिज़ाइन करते हैं तो हम सी एस एस का यूज़ करते हैं, वहाँ एट्रीब्यूट्स यूज़ होते हैं। तो एट्रीब्यूट्स में आप देख सकते हैं ये है the style attribute. The style attribute is used to add style to an element such as color, font, size और इसके अलावा और चीज़ें। तो ये देखिए इन्होंने स्टाइल टैग यूज़ किया है, colour red, this is a red paragraph, और ये टैग जो आपका क्लोज हो गया। तो और भी एट्रीब्यूट्स हैं, ये देख सकते हैं आप। HTML attribute, all the all HTML element can have attributes. Attributes provided additional formation information. Attributes are always specified in the start tag. Uh, आपके जो एट्रीब्यूट्स होंगे वो स्पेसिफाई करेंगे हमेशा स्टार्ट टैग में। Attributes usually comes in name value like name equal to value. तो ये कुछ एग्जांपल दिए गए हैं कौन कौन से। H, H R E F tag जो है आपका वो यू आर एल के लिए यूज़ किया जाता है। एस आर सी, अ, एट्रीब्यूट्स है जो आपका वो use to embed an image into, मतलब एक इमेज लगाने के लिए यूज़ किया जाता है। ये, ये एट्रीब्यूट्स की बात कर रहे हैं हम, टैग्स की नहीं। जो एस आर सी है आपका, देखिए टैग इमेज है, लेकिन एस आर सी आपका इमेज, अ, टैग के अंदर S R C attribute use किया गया है। ऐसे ही नीचे तक ये काफ़ी हैं, तो इनको आप पढ़ेंगे या अगर क्वेश्चन होंगे तो हम इनको यहीं से डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे पूछा गया है which of the following C S S properties is use to set space between the content and the border of an element. तो कंटेंट और बॉर्डर जो होता है उसके बीच में जो स्पेस देना है होता है उसके लिए हम कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं सी एस एस की, तो हम यूज़ करते हैं पैडिंग। ऑप्शन भी इसका राइट आंसर है। How will you link an external JavaScript file with an H T M L document? आप स्क्रिप्ट फाइल को, जावास्क्रिप्ट फाइल को एच टी एम एल document में कैसे लिंक कर सकते हैं? तो ऑप्शन ए राइट आंसर है यूजिंग स्क्रिप्ट एलिमेंट। तो स्क्रिप्ट एलिमेंट की वजह, की को यूज़ करके आप जावास्क्रिप्ट को एच टी एम एल document में जो है लिंक कर सकते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। 89 में पूछा गया है which of the following H T M L tag is used to create a hyperlink in the web page. ये वेब है तो कौन सा जो है हाइपरलिंक यूज़ किया जाता है वेब पेज में, H T M L tag use किया जाता है हाइपरलिंक बनाने के लिए H T M L web page में, माफ़ कीजिए। ऑप्शन सी राइट आंसर है। और हमने ये अभी पढ़ा भी था थोड़ी देर पहले, जो ए होता है ये देखिए यहाँ पे लिंक की बात की है तो लिंक में ए जो होता है डिफाइन अ हाइपर लिंक, तो ए टैग की वजह से आप हाइपर लिंक जो है बना सकते हैं। 89 का ऑप्शन सी है। 90 देख लेते हैं, which of the following is a voice control digital assistant provided by the Microsoft Window 10। तो माइक्रोसॉफ्ट विंडो को आप डिजिटली जो वॉइस कंट्रोल असिस्टेंट है, लेकिन जो मतलब आप बोलते हैं उसको जो है विंडो समझ जाता है, जो एम एस विंडो 10 है आपके बोलने से। तो आप ये जो है ये फैसिलिटी जो है विंडो को कौन प्रोवाइड करवाता है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है कोर्टाना। कोर्टाना जो है यूज़र की वॉइस असिस्टेंट को सिस्टम तक पहुंचाता है। तो 90 का ऑप्शन डी राइट आंसर हुआ। 91 देख लेते हैं, Which mode disable a device all the wireless transmission function like cellular, radio, Wi-Fi and Bluetooth। तो एयरप्लेन मोड जब भी आप ऑन करते होंगे अपने मोबाइल का, बहुत बार यूज़ किया होगा आपने, तो आपके सारे फंक्शन वो बंद कर देता है। वाईफाई, ब्लूटूथ, सेलुलर, आपका जो ट्रांसमिशन सेलुलर के आपके सिग्नल हैं, मतलब सिग्नल ही सारे सिग्नल बंद हो जाते हैं जब आप एयरप्लेन मोड यूज़ करते हैं किसी डिवाइस का। नेक्स्ट देख लेते हैं 92, which of the following is a Microsoft anti malware that provide real time protection against viruses, malwares and spyware. तो माइक्रोसॉफ्ट का जो अपना एंटी मालवेयर है जो माइक्रोसॉफ्ट प्रोवाइड करवाता है उसका नाम है ऑप्शन बी डिफेंडर। तो डिफेंडर जो है प्रोवाइड करवाता है real time protection viruses, malware और स्पाईवेयर के स्पाईवेयर से सिस्टम को। और जो आपकी विंडो 10 है बहुत सी चीज़ें उसमें चेंज की गई हैं। देखिए आपने ऊपर पढ़ा कि कोर्टाना जो है वॉइस असिस्टेंट कंट्रोल असिस्टेंट के लिए यूज़ किया जा रहा है और रियल टाइम प्रोटेक्शन के लिए डिफेंडर यूज़ किया जा रहा था। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि एज जो है वो नया ब्राउज़र है जो माइक्रोसॉफ्ट द्वारा दिया जाता है। तो बहुत सी चेंजेस की हैं माइक्रोसॉफ्ट ने और काफ़ी सालों बाद की है। इंटरनेट एक्सप्लोरर I think nineties में से दिया जा रहा था, तो तब से लेकर इंटरनेट एक्सप्लोरर ही चल रहा था ब्राउज़र। तो विंडो 10 में काफ़ी चीज़ें चेंज हुई हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं 93, विंडो डैश डैश प्रोवाइड, माफ़ कीजिए, window safe mode boots the computer using minimal functionality with limited number of running application and processes. जब आप विंडो को सेफ मोड में चलाते हैं, बूट करते हैं, तो कंप्यूटर जो होता है वो बहुत कम फंक्शन करता है, मतलब बहुत कम चीज़ें जो है रनिंग में होती हैं।
और बहुत कम प्रोसेसेस जो है आपकी सेफ मोड में चलती हैं सिस्टम की। नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट वही पूछा गया था which of the following web browser is install by default in Window ten. तो विंडो टेन में आपका एज जो है वो नया ब्राउज़र डाला गया है। ये क्वेश्चन पहले भी शायद आ चुका है। Which of the following is a free cloud storage services provided by Microsoft to store the personal file of the user. तो माइक्रोसॉफ्ट में भी क्लाउड स्टोरेज शुरू कर दी है और उसका नाम रखा है वन ड्राइव। आप याद रखेंगे, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है और बार-बार पूछा जा सकता है कि क्लाउड स्टोरेज की सर्विसेज जो एम एस माइक्रोसॉफ्ट दे रहा है वो किस नाम से जानी जाती है, तो उसका ऑप्शन डी जो है राइट आंसर होगा वन ड्राइव, जहाँ पे आप अपना पर्सनल डाटा स्टोर कर सकते हैं। 96 देख लेते हैं। विंडो एक्शन सेंटर जो है consist of quick action area and the notification area to enable convenient access to them. तो विंडो में कहाँ होता है QUICK ACTION AREA, तो वो आपके होता है एक्शन सेंटर में। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following characters is not allowed in a file name in Windows operating system. तो जब भी आप फाइल को कोई नाम देते हैं, विंडो में जब किसी फाइल को सेव कर, कर, करते हैं आप, तो नाम माँगता है उस फाइल का कि किस नाम से आप इसको सेव करेंगे। तो उस नाम में आप देखिए एक्सक्लेमेशन साइन यूज़ कर सकते हैं, डॉलर साइन यूज़ कर सकते हैं, डैश भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप क्वेश्चन मार्क कभी भी यूज़ नहीं कर सकते। मान लिए, मान लीजिए मैं, मैंने एक फ़ाइल बनाई और उसका नाम मैं रख रहा हूँ him quick JOA series, तो मैं him quick dash JOA series लिख सकता हूँ, him quick dollar JOA series लिख सकता हूँ, एक्सक्लेमेशन साइन भी लगा सकता हूँ, लेकिन मैं कहीं भी वहाँ पे क्वेश्चन मार्क जो साइन है वो यूज़ नहीं कर सकता। तो 97 का बी जो है राइट ऑप्शन है। अगला, अगला क्वेश्चन जो है वो आपका डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम से है, नहीं माफ़ कीजिए विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम से ये भी। Which of the following utility is use to check and fix disk error in window operating system. तो कौन सी यूटिलिटी का यूज़ करते हैं हम जो एरर आ जाते हैं डिस्क को, उनको ठीक करने के लिए, फिक्स करने के लिए। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है C H K D S K. तो इसको हम चेक डिस्क पढ़ते हैं, तो चेक डिस्क यूटिलिटीज़ का यूज़ किया जाता है एरर को फिक्स करने के लिए। 98 का डी और राइट ऑप्शन है। 99 देख लेते हैं, which is the shortcut key to open window task manager. Window task manager अगर आपको ओपन करना हो तो कंट्रोल अल्ट और एस्केप की को आप एक साथ दबाएँगे और विंडो का टास्क मैनेजर जो है ओपन हो जाएगा। 99 का भी डी राइट ऑप्शन है। 100 देख लेते हैं, इसमें पूछा गया है The dash dash is a database used by window that stores the setting for hardware, software and user setting. तो रजिस्ट्री जो है एक डेटाबेस है। तो जो विंडो का फिफ्थ एडिशन आया था तो उसमें जो है the registry, जो रजिस्ट्री है एक सेंट्रल हायरार्किकल डाटाबेस कई की तौर पर यूज़ किया जाता है और ये जो है सेटिंग ऑफ हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और यूज़र सेटिंग जो है स्टोर करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, what is the Linux command to terminate a running process. Linux जब आप यूज़ करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम तो एक प्रोसेस को, चलती हुई प्रोसेस को ख़त्म करने यानी टर्मिनेट करने का के लिए कौन सी कमांड है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, किल कमांड हम यूज़ करते हैं। ये कुछ मोस्ट कॉमन लाइनक्स की कमांड है, यूबंटू, लाइनक्स मिंट, मंजारो, फेडोरा और डेबियन। इससे भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, हमने इसी सीरीज में डिस्कस किया है। नेक्स्ट है इसमें which of the following clause in SQL select statement is used to filter the rows as per the given condition. तो आपको पता है जब भी हम एसक्यूएल कमांड यूज़ करते हैं डेटाबेस पे तो हम जो है वेयर कमांड से यूज़ करते हैं। मतलब देखिए यहाँ पे पूछा ये गया है use to filter the rows as per the given condition. अगर कंडीशन लगाई गई हो और हमको कुछ रोज सेलेक्ट करनी हो एज अ रिजल्ट, मतलब रिजल्ट के रूप में, तो हम वेयर कंडीशन का यूज़ करते हैं। ऑप्शन है इसका राइट आंसर होगा। ये देखिए यहाँ पे बताया गया है वेयर कमांड हम कहाँ यूज़ करेंगे। तो एसक्यूएल वेयर क्लॉज या command is use to specify a condition while fetching the data from a single table और by joining the multiple table. If the given condition is satisfied, then only it returns, returns a specify, specific value from a table. The where clause is not, uh, only used in select statement but also used in a update, delete or a delete statement set etc. Syntax है इसका, देखिए कैसे हम इसको यूज करेंगे। Select, देखिए यहाँ पे कॉलम पे लगाई गई है, आप रो पे भी लगा सकते हैं, रो वन, रो टू, रो थ्री या जहाँ तक भी। फ्रॉम टेबल, टेबल नेम आएगा जो भी आपने टेबल को नेम दिया होगा, अ, डाटाबेस बनाते टाइम। और यहाँ पे हम सेलेक्ट क्या कमांड के साथ हम वेयर कंडीशन लगाएँगे, मतलब वेयर ये क्लॉज यूज़ करेंगे और कंडीशन जो भी होगी आपकी, जो आपको रिजल्ट चाहिए होगा उस हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये चीज़ याद रखें आप, वेयर कमांड जो है आपकी सेलेक्ट के साथ ही यूज़ होगी, सेलेक्ट कमांड के साथ। Which of the following SQL statement is use to add a new column in a table. तो नया कॉलम टेबल में ऐड करने के लिए हम कौन सी कमांड यूज़ करते हैं? अल्टर टेबल। अल्टर का मतलब होता है चेंज करना, तो हम चेंज करेंगे टेबल को और अल्टर कमांड से हम एक नया कॉलम जो है या नई रो भी डाल सकते हैं हम टेबल में, तो अल्टर कमांड का हम यूज़ करेंगे। अल्टर टेबल और आगे आपका टेबल नेम आएगा, तो किस टेबल में आप वो चेंजेस करना चाहते हैं, ऐड करना चाहते हैं कॉलम या रो। नेक्स्ट देख लेते हैं, मतलब वन वन ज़ीरो थ्री का आपका डी राइट ऑप्शन होगा। वन ज़ीरो फोर देख, which of the following language is used as a scripting language in H T M L document. तो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज हम H T M L document में जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं वो जावा स्क्रिप्ट ही होती है हमारी। ऑप्शन है इसका राइट आंसर है। Which of the following is a D D L S Q L command. तो कमांड्स के बारे में देखना पड़ेगा हमको इससे पहले। तो किस किस तरह की एस क्यू एल कमांड होती हैं, D D L, D M L, D C L, T C L और डी क्यू एल। तो डी डी एल होगी आपकी डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज। पहले तो आपको डिफाइन करना है कोई भी चीज़, यानी क्रिएट करके आप डिफाइन कर, देखिए इसमें क्रिएट कमांड यूज़ हुई है, ड्रॉप अल्टर, अल्टर वही हमने अभी पढ़ा, और ट्रंकेट मतलब किसी चीज़ को खाली कर देना, तो उसके लिए ट्रंकेट कमांड। डी एम एल अब होती है आपकी data manipulation language, D C L होती है अब आपकी डाटा कंट्रोल लैंग्वेज, और T C L transaction control language, और D Q L data query language. तो इस तरह की आपकी ये <clears throat> कमांड्स होती हैं। डी क्यू एल में देखिए आपकी सिलेक्ट कमांड ही है, और डी एम एल में माइनिंग में आप देख सकते हैं इंसर्ट, अपडेट और डिलीट। और देखिए ट्रंकेट और डिलीट में फ़र्क है। ट्रंकेट है कि आपने यहाँ पे टेबल बनाया है, क्रिएट किया है, तो उसको आप खाली करेंगे, टेबल रहेगा, और डिलीट का मतलब आपने वो चीज़ बिल्कुल ही डिलीट कर दी। और डाटा कंट्रोल लैंग्वेज में आपका ग्रांट और रिवोक है। टीसीएल में आपकी commit, roll back. Roll back का मतलब होता है कि आपने जो लास्ट अपडेट किया था वहाँ तक एज it is हो जाएगा। मतलब मान लीजिए आपने आ, कल आपने कोई टेबल बनाया है, उसमें कुछ एंट्री डाली है और उसको सेव कर दिया है, आज आप फिर से उस पर कुछ एंट्री डाले हैं, लेकिन शाम को आपको लगा कि नहीं यार जो जितना डाटा कल तक था उतना ही चाहिए, तो आप रोल बैक करेंगे तो लास्ट जो अपडेशन होगा वहाँ तक वो रोल बैक हो जाएगा, लेकिन मतलब आज का जो उसमें आपने कुछ भी डाटा डाला होगा वो डिलीट हो जाएगा, कल तक, पिछले कल तक जो था वो सेव रहेगा। कमिट कमांड भी आपकी रोल बैक की तरह ही होती है लगभग। The commit command saves all the transactions to the database since the last commit. तो ये पांच तरह की आपकी एसक्यूएल कमांड्स होती है। नेक्स्ट देखिए 105 में हमने यही पढ़ा, which of the following DDL command, DDL SQL command. तो डीडीएल कमांड हमने पढ़ी है, माफ कीजिए क्रिएट कमांड पढ़ी है हमने डीडीएल में। ये देखिए क्रिएट, ड्रॉप, अल्टर, और ये भी पूछे जा सकते हैं इस बार आपसे क्वेश्चन में।
तो इसमें पूछा गया है नेक्स्ट में which of the following SQL query will find the number of records in a table X for which the command Y has a value of more than seventy. मतलब एक एक्स टेबल है और उसके वाई कॉलम्स में कितनी बार जो है सत्तर से ज़्यादा बार, कितनी टाइम्स जो है उस कॉलम में सत्तर से सत्तर से ज़्यादा वैल्यू एंटर्ड हुई हैं। तो ऑप्शन ए देखा है सिलेक्ट, मतलब आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, कुछ भी आपको फैच करना हो तो उसके लिए आपको सिलेक्ट कमांड यूज़ करते हैं। काउंट एस्ट्रिक पढ़ते हैं हम इसको, वैसे ही आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, select asterisk from X, X हो गया आपका table name, where Y column name value जो है आपकी सत्तर से ऊपर हो, तो ये आपकी कमांड यूज़ होगी। तो एस्ट्रिक काउंट हमने क्यों यूज़ किया, क्योंकि ये कॉलम होगा तो कॉलम में नीचे में कॉलम में रोज़ भी होंगी नीचे तक, तो ये रोज़ वाइज काउंट कर देगी कितनी रोज़ में जो है सेवेंटी वैल्यू जो है, मतलब ये वैसे टेबुलर फॉर्म में बताएगा आपको। अगर हम काउंट का यूज़ नहीं करेंगे तो ये मिक्स कर देगा वैल्यूज़ को, इसलिए यहाँ पे काउंट हमने फंक्शन यूज़ किया है। आपका काउंट फंक्शन जो है returns the number of rows return by a query. तो कितनी रो या कॉलम जो है मतलब क्वेरी से रिटर्न होंगे, मतलब वैल्यू आएगी, तो उसके लिए हम काउंट यूज़ किए हैं यहाँ पे। तो नेक्स्ट देख लेते हैं वन ज़ीरो सेवन। हो सकता है आपको थोड़ा टफ लग रहा हो, पर अगर आपने एसक्यूएल पढ़ा है तो फिर आप समझ जाएंगे, इतना टफ नहीं है, या दो चार बार पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, Which of the following attribute must be defined as an input element in HTML form to ensure that it is not left blank? तो require option, required option A जो है ये एट्रीब्यूट है, आप इसको input element as an input element use करेंगे एचटीएमएल फॉर्म में, तो जहां पे आपने रिक्वायर्ड यूज किया होगा एट्रीब्यूट, इसका मतलब है कि उसकी वैल्यू जो है कभी भी आप खाली नहीं छोड़ सकते, आपको कुछ ना कुछ वहां पे फॉर्म में फिल करना ही होगा। तो ऑप्शन है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देख लेते हैं, which of the following HTML से बहुत क्वेश्चन आए हैं, which of the following programming language is used to create macros in N M S, M S Excel. तो V B A visual basic application जो है, विजुअल बेसिक एप्लीकेशन, इसका हम यूज करते हैं मैक्रो को क्रिएट करने के लिए एक्सेल में। नेक्स्ट है, which of the following CPU component generate timing and control signal for executing an instruction. तो कंट्रोल यूनिट जो है, यहीं से पता चल रहा है, टाइमिंग एंड कंट्रोल सिग्नल जो है आपका कंट्रोल यूनिट ही जनरेट करती है किसी भी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं term S S I D is associated with which network. तो ये है आपकी वाईफाई से रिलेटेड है और इसकी फुल फॉर्म होती है service set identifier. Identifier I D जो है यहाँ आइडेंटिफायर वर्ड के लिए यूज़ किया गया है, तो एस एस आई डी है आपकी सर्विस सेट आइडेंटिफायर। और सर्विस सेट आइडेंटिफायर जो है हमारा वायरलेस नेटवर्क का नाम होता है, जिसको हम दूसरे शब्दों में नेटवर्क आईडी भी बोलते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, how will you insert the symbol, ये आप सिंबल देख रहे होंगे एंगुलर, इन एच टी एम एल। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। आंसर की पे यही है। थोड़ा सा मैं भी इस क्वेश्चन को नहीं समझ पा रहा हूँ क्या बोल रहा है। अगर आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट करिए ताकि औरों को भी पता चले। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो लाइक शेयर करते रहिए। धन्यवाद।